Poco F1 के लिए एक Android 13 का जो है पोर्ट रोम आया, MIUI 14 बेस्ड रोम है ये आपका, और बीटा बिल्ड है वैसे तो, बट यहाँ पे जो है आपको ये पोर्ट रोम मिल जाता है नगीशा पोर्ट टीम की तरफ से। और इसके अंदर क्या कुछ करना पड़ेगा इंस्टॉलेशन वो सब भी बताऊंगा। वैसे तो ये सिस्टम ई एक्स टी बिल्ड है, बाकी इसके अंदर KernelSU का भी सपोर्ट मिल जाता है। और क्या कुछ यहाँ पे रहने वाला है, कैसा रोम है, बग फीचर जो भी है उनके बारे में आपको डायरेक्ट बताने वाला है। इसके अंदर कंप्लीट वीडियो अगर आप देखोगे तो सारी चीज़ों के बारे में आपको पता चल जाएगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। तो जैसे ये जो है MIUI 14 का जो है Dev 23.1.9 बेस्ड बिल्ड है और आपका यहाँ पे एंड्रॉयड वर्जन 13 है। सिक्योरिटी पैच अगस्त 2023 का मिलता है और कर्नल इसके अंदर में रॉकस्टार वर्जन 20 यूज़ किया गया है। और ये जो है यहाँ पे लिखा भी गया है वैसे तो KernelSU को जो है सपोर्ट करता है, तो KernelSU जो है आप इसके अंदर में यूज़ कर पाओगे। यहाँ पे जैसे कि मैं इंस्टॉल कर रखा हूँ और आपको दिखा दूँ, बिल्कुल जो है ये वर्किंग है। तो इसका एपीके भी डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। वैसे इसके अंदर कस्टम कर्नल भी सपोर्टेड है। कस्टम कर्नल अगर आपको फ्लश करना है तो यहाँ पे बताया गया कि सिस्टम ई एक्स टी वाला फ्लश नहीं करना है, non system, non system E X T वाला कर्नल इसके अंदर फ्लश करना है। वैसे यहाँ पे ये बेसिकली आपका परमिशन भी मिलता है, बट स्पूफ आपका इन्फोर्सिंग देखने को मिल जाता है, स्पूफिंग जैसे कि किया गया है। तो यहाँ पे कस्टम कर्नल से आप फ्लश कर पाओगे। बाकी ऐप बोल्ट है एंड होम स्क्रीन पे जो विजेट्स है ये आपको मिल जाएगा, तो सभी इंग्लिश में ही मिलते हैं, कोई चाइनीज़ यहाँ पे विजेट्स नहीं मिलता। और कंट्रोल सेंटर आपका स्मूथ रहेगा। बाकी अगर आप यहाँ पे सुपर आइकन यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पे यूज़ कर पाओगे पेड वाले भी, क्योंकि पेड वाले आपके यहाँ पे बिल्कुल, बिल्कुल अनलॉक्ड हुए पड़े हैं, तो यहाँ पे आराम से आप फ्री में इनको यूज़ कर पाओगे। तो ये यहाँ पे अनलॉक्ड रहेंगे। एंड फोल्डर का जो साइज है वो भी एक बार आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे आपका इन लार्ज और ह्यूज वाला मिल जाएगा। एंड कंट्रोल सेंटर जैसे कि बताया ये आपका स्मूथ है, यहाँ पे हालांकि कोई भी यूआई लैग नहीं है। एनिमेशन उसके इस रोम का अच्छा आपको मिलने वाला है इसके अंदर में, तो यहाँ पे ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे आपका सिक्योरिटी का और ये परफॉर्मेंस का ये जो है दिया गया है। मीडिया भी हमारा अच्छे से काम कर रहा है, इनकॉग्निटो ये सब चीज़ें मिलेगी। बट यहाँ पे ऑटो ब्राइटनेस का जो बग है वो इसके अंदर मिलता है, जो कि दूसरे Android 13 में भी आप देखोगे मिलता है। तो एक ऐप है जो उसकी डिस्क्रिप्शन पे नहीं है, स्क्रीन पे फ्लैश कर दूंगा उसका नेम, तो आप जो है डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से, आराम से उसके थ्रू यूज़ कर पाओगे, वरना मैनुअली यूज़ करना पड़ेगा। एंड वॉल्यूम पैनल कुछ इस तरीके का, पावर मेन्यू। बाकी आपका जो ऐप ओपनिंग एनिमेशन है वो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा ऐप ओपनिंग मिल जाता है। हाँ, थोड़े हैवी एप्लीकेशन पे हल्का सा जिटर आपको ज़रूर मिलेगा, बट आपका ज़्यादातर यहाँ पे स्मूथ आपको एप्लीकेशन मिल जाते हैं फुल ऐप ओपनिंग एनिमेशन के साथ में। और यहाँ पे रिसेंट हम क्लियर करते हैं इसको, आपको दिखा दूँ यहाँ पे तो टू पॉइंट सेवन जी बी तक जो है फ्री रैम मिल रहा है सिक्स जी बी वेरिएंट में। बाकी यहाँ पे वन जी बी एक्स्ट्रा जो यूज़ कर रहा हूँ वो भी साइड में शो कर रहा है। अब कॉलिंग की बात करें तो कॉलिंग के अंदर में हमारा जो कैरियर वीडियो कॉल है वो इसके अंदर बिल्कुल काम कर रहा है, वाईफाई कॉलिंग भी वर्किंग है। और जो इसका प्रॉक्सिमिटी सेंसर है वो भी बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है। यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का भी यूज़ कर पाओगे। और ब्लूटूथ डिवाइस भी इसके अंदर मीडिया कॉलिंग दोनों पे काम कर, बट उसमें प्रॉब्लम क्या होगा कि ब्लूटूथ डिवाइस से आप वॉल्यूम को कंट्रोल नहीं कर पाओगे, फ़ोन से ही वॉल्यूम आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। और इसके अंदर में कैमरे में भी एक दो प्रॉब्लम देखने को मिली है। वैसे तो नॉर्मली पिक्चर क्लिक कर पाओगे, वाटर मार्क काम कर रहा है आपका। एंड यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग में भी हमें जो है फोर के सिक्सटी एफ एस तक का ऑप्शन मिल जाता है, तो इसका भी यूज़ कर पाओगे। बट इसकी एक प्रॉब्लम है जो कि काफ़ी बड़ी सी भी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है आपको, जो कि आगे मैं बताऊंगा। एंड यहाँ पे आप देखोगे तो मोर के अंदर भी स्लो मोशन में वन ट्वेंटी एफ एस का बग रहेगा, बाकी पैना मोड सब आप यूज़ कर पाओगे। अब यहाँ पे जो मेन प्रॉब्लम आपको बता रहा हूँ वो है यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड के लेकर के, कि इसका जो पोर्ट्रेट मोड है इस कैमरे का, हालांकि जी के में तो आप यूज़ कर पाओगे, बट यहाँ पे जो पोर्ट्रेट मोड दिया गया इसके पोर्ट्रेट मोड में जैसे ही जाओगे फ्रीज हो जाएगा। उसके बाद आपके जितने भी कैमरे फ़ोन में आप यूज़ कर सकते हो वो सारे सारे आपके यहाँ पे काम करने बंद कर देंगे। ये भी जैसे कि फ्रीज हो गया। अब इसके बाद इस, इस कैमरे का आप क्लियर करोगे जो है ऐप इन्फो में जाके, तभी ये सही होगा, नहीं तो इससे प्रॉब्लम क्या आएगी कि अगर आप जी कैम यूज़ करते हो तो जी कैम भी आपका जो है काम नहीं करेगा। आप देखोगे तो यहाँ पे जी कैम भी पूरा ब्लैंक हुआ पड़ा है, जबकि उसे क्लियर कर दोगे तो आपका जी कैम भी काम करने लग जाएगा। जी कैम काम करता है इसके अंदर में, बस आपको दिखाने के लिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। आगे एक प्रॉब्लम और इसके रिलेटेड आती है जिसके बारे में आगे मैं आपको बताऊँगा उसके बारे में भी। बट यहाँ पे अगर कैमरा क्लियर कर देते हो तो सारी प्रॉब्लम कैमरे से रिलेटेड जो है फिक्स हो जाती है। बाकी यहाँ पे गैलरी के अंदर फिर जाते हो तो गैलरी के अंदर यहाँ पे जो है एडिट में आपको चल के दिखा दूँ क्या कुछ मिलने वाला है इसके अंदर में। तो यहाँ पे जो है स्काई मिल जाता है, तो एडिटिंग में स्काई है तो ऐड कर पाओगे आराम से। बाकी आपका बैकअप का वही गूगल फोटो वाला ही रहेगा यहाँ पे। एंड इसके अंदर यहाँ पे अगर हम चले टूल्स के अंदर तो यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग मिल जाती है, जिसमें आपको यहाँ पे सिक्सटी एफ एस तक मिल जाता है, बाकी एफ एम नहीं है। और अगर एस डी कार्ड यूज़ करते हो इसके अंदर तो S D card working O T G storage भी यूज़ कर पाओगे, तो उसको दिक्कत नहीं, उसको लेकर के दिक्कत नहीं है। एंड वाइड वन एल वन का सपोर्ट जैसा कि ये भी जो है हमें यहाँ पे मिल जाता है, तो इसको लेकर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके गूगल का बग रहेगा। बाकी गूगल फोटो के अंदर हमें कोई भी यहाँ पे अनलिमिटेड स्टोरेज देखने को इसके अंदर में नहीं मिलता, तो ये चीज़ भी यहाँ पे है जो कि सपोर्ट नहीं मिलता अनलिमिटेड स्टोरेज का भी फिलहाल तो। एंड अब सेटिंग में चलते हैं तो कनेक्शन एंड शेयरिंग में कास्ट का यूज़ कर पाओगे, नियर बाय शेयर भी इसके अंदर अवेलेबल है, इसका भी यूज़ आप कर पाओगे, बिल्कुल काम करेगा। एंड वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे वॉलपेपर आपको जो है एनिमे के कुछ वॉलपेपर मिल जाते हैं, करीब फोर्टी वॉलपेपर्स यहाँ पे मिलने वाले। तो ये जो है कुछ यहाँ पे एनिमे के वॉलपेपर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। वहीं थीम में जाओगे तो आराम से आप यहाँ पे इंपोर्ट कर पाओगे, थीम को इंपोर्ट मिल जाएगा। और जो थीम स्टोर है वो भी यहाँ पे आपको इंग्लिश में ही देखने को मिलता है, ये भी जो है चाइनीज़ में नहीं है, तो इंग्लिश में ही हमें ये जो है देखने को यहाँ पे मिल जाता है। और फिर नीचे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले लॉक्सिन है, ऑलवेज ऑन तो हालांकि नहीं मिलता, काम नहीं करेगा। Raise to wake, double tap to wake, ये सब काम कर रहा है। नीचे चार्जिंग एनिमेशन तीन आपके मिल जाएंगे, लॉन्च कैमरा है तो ये सब रहेगा। साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर में भी यहाँ पे हमारा वाइब्रेशन तो काम कर रहा है, बाकी साउंड इफेक्ट भी वर्किंग है, सिर्फ इसके अंदर जो डेंजर्स वो वाला ऑप्शन है वही काम नहीं करता, बाकी साउंड इफेक्ट आपका पूरा काम कर रहा है। नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर के अंदर वही कंट्रोल सेंटर का ओल्ड एंड न्यू मिल जाएगा। एंड स्टेटस बार है जिसमें कनेक्शन स्पीड आप यहाँ से इनेबल कर पाओगे। और इसी के नीचे हाइड नोच भी है जो कि बिल्कुल अच्छे से हाइड कर ले रहा है उसे तो यहाँ पे। और स्टेटस बार पैडिंग का थोड़ा बहुत जैसे कि इशू जो है अभी फिलहाल स्टार्टिंग में होता है, जो कि लेटेस्ट रोम आते हैं जब स्टार्टिंग Android 13। एंड यहाँ पे आपका जो है ये होम स्क्रीन है जो कि पूरा का पूरा लॉन्चेज लॉन्चर जो है मॉडेड वाला है, तो काफ़ी कुछ यहाँ पे मिलेगा। जेस्चर बटन आप यूज़ कर पाओगे, स्मूथ काम कर रहा है।
बट आप यहाँ पे देख सकते हो ग्लोबल आइकन एनिमेशन ये सब इनेबल कर पाओगे, रिसेंट पे आई स्टाइल वाला भी इनेबल कर पाओगे। रिसेंट के लिए भी काफ़ी सेटिंग्स आपको यहाँ पे मिलने वाले, जो कि मॉडर्न पूरा ये लॉन्चर इसके अंदर रहने वाला, जो कि काफ़ी सारे रोम में दिखा भी रखा हूँ। एंड अब यहाँ पे अब आपको दिखा दूँ सबसे पहले फिंगरप्रिंट, तो फिंगरप्रिंट हमारा यहाँ पे बिल्कुल इसी तरीके से काम कर रहा है, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है। और जो कैमरे वाली प्रॉब्लम बताता, आप देख सकते हो यहाँ पे इसका जो फेस अनलॉक है वो काम नहीं कर रहा है, तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम यहाँ पे आपको कैमरे में भी देखने को मिलेगी, यहाँ पे भी फेस अनलॉक पे भी। तो इसलिए डिवाइस रिस्टार्ट कर लेना या फिर उसको क्लियर कर देना कैमरे को, तब आपका काम करने लग जाएगा। और आप देख सकते हो रिस्टार्ट करने के बाद काम कर रहा है। और इसके अंदर जो आईआर फेस अनलॉक दिया गया बिल्कुल इसी तरीके से काम कर रहा है, तो नॉर्मल फेस अनलॉक नहीं है, आईआर फेस अनलॉक है। और प्राइवेसी में चल के आपको यहाँ पे इंक्रिप्शन थोड़ा दिखा दूँ तो देख सकते हो ये जो है बाय डिफॉल्ट डिक्रिप्टेड आता है रोम, इनक्रिप्टेड नहीं आता, बाय डिफॉल्ट डिक्रिप्टेड आएगा ये रोम। और फिर नीचे यहाँ पे सेफ्टी प्रोटेक्शन, प्राइवेसी प्रोटेक्शन है। बाकी आपका यहाँ पे ये जो बैटरी का दिया गया है, अगर इस तरीके का यूआई है। वहीं बैटरी बैकअप की बात करें तो बैटरी इसके अंदर मुझे थोड़ी अच्छी लगी है। बैटरी बैकअप बैटरी बैकअप ख़राब कैटेगरी में बिल्कुल भी नहीं है, बैटरी अच्छी मिल जाती है। चार्जिंग देखें तो 71% चार्ज होने में करीब टू आवर सिक्स मिनट का टाइम इसके अंदर लगा है। और बैटरी ड्रेन भी अगर हम देखते हैं तो 89% नाइट में था, मॉर्निंग में 87%, यानी कि सिर्फ 2% का जो बैटरी ड्रेन है वो मुझे इसके अंदर मिला है। तो बैटरी के मामले में मैं कहूँगा ज़रूर यहाँ पे थोड़ी अच्छी बैटरी बैकअप के साथ देखने को ये मिल जाता है। ज़्यादा नाइट में ड्रेन भी नहीं है, नॉर्मल जो है वही आपको देखने को यहाँ पर ड्रेन मिलता है। तो ये चीज़ अच्छा है। बाकी ऐप के अंदर आप डुअल ऐप ऐप लोग यूज़ कर पाओगे, कोई दिक्कत इसमें फिलहाल हमें नहीं मिलता। एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आपको यहाँ पे बता दूं कि रीज़न आप चेंज नहीं कर पाओगे, इसको जो है वही यूके जो है यहीं पे रहने देना, आप इसको चेंज नहीं कर पाओगे, ये प्रॉब्लम करेगा तो यही रहने देना। बाकी यहाँ पे लैंग्वेज के अंदर ज़रूर आपको मल्टीपल लैंग्वेज मिल जाते हैं, तो लैंग्वेज को लेकर के दिक्कत बिल्कुल भी नहीं रहेगा। ग्लोबल जो लैंग्वेज है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। एंड फिर नीचे जेस्चर शॉर्टकट ये सब रहेगा, क्लियर स्पीकर, फ्लोटिंग विंडो भी है, मेमोरी एक्सटेंशन भी तीन जी बी तक का मिल जाता है। और यहाँ पे सेकंड स्पेस एलईडी लाइट ये सब जो है कोई काम कर रहा है। स्क्रीन टाइम है, बाहर में ही आपको गूगल अकाउंट से एन आई एम आई अकाउंट से रिलेटेड जो ऑप्शन हैं वो सब मिलेंगे और सब काम कर रहे हैं। एंटूटू स्कोर यहाँ पे काफ़ी कमी देखने को मिला है, three lakh seventy one thousand मिला है। नॉर्मल पे टेस्ट किया हूँ, कोई परफॉर्मेंस मोड इनेबल नहीं किया हूँ। एंड सी पी थ्रोटलिंग यहाँ पे देखोगे तो नॉट थ्रोटलिंग दिखा रहा है। वहीं अगर जिप स्कोर देखो तो one lakh thirty seven thousand max में है, एवरेज स्कोर one lakh thirty four thousand है, जो कि ये भी हमें काफ़ी कम देखने को मिल रहा है। और गीकबेंच स्कोर भी देखोगे तो काफ़ी कम ही मिल रहा है, सिंगल में 264 मिल रहा है, जहाँ 500 तक मिलता था, वहीं मल्टी में 1319 देखने को मिल रहा है। एंड अभी यहाँ पे इंस्टॉलेशन थोड़ा सा मैं आपको समझा दूँ तो यहाँ पे आपको जो है सिंपली इसका ऐप डब्लू एंड यहाँ पे ये जो वेब व्यू है ये डाउनलोड कर लेना और रोम डाउनलोड कर लेना, तीनों डाउनलोड कर लेना। और सिस्टम ई एक्स टी रिकवरी ही यूज़ करना, जो कि लेटेस्ट अभी सभी यूज़ कर ही रहोगे कस्टम रोम भी फ्लश करने के लिए। तो उसके बाद सिंपली आपको अपने फ़ोन को ऑफ करना है एंड डाटा वाटा कॉपी कर लेना अगर आप किसी इंक्रिप्टेड रोम से इसको फ्लश कर रहे हो। तो यहाँ पे सिंपली वॉल्यूम अपन पावर बटन को होल्ड करके थोड़ी देर रखना, तो आप अपनी रिकवरी पे बूट कर जाओगे। और सिस्टम ई एक्स टी जैसे कि बताया रिकवरी आपको यूज़ करना। उसके बाद रिकवरी पे आने के बाद यहाँ पे वाइप पे जाना है, एडवांस वाइप पे जाना है, Dalvik cache system, system E X T, vendor data, ये ऑप्शंस को सेलेक्ट करके यहाँ से सिंपली वाइप कर देना इनको, स्वाइप टू वाइप। और ये जैसे ही यहाँ पे वाइप हो जाएगा तो उसके बाद इंस्टॉल पे जा करके सबसे पहले आपको जो है अपना एफ़ डब्ल्यू जो है उसको आपको यहाँ पे फ्लश कर देना है। एफ डब्ल्यू जैसे ही फ्लश हो जाएगा उसके बाद नेक्स्ट आपको रोम को यहाँ पे फ्लश कर देना है और रोम को यहाँ पे सिंपली इस तरीके से वाइप कर देना। मैं सिर्फ समझा रहा हूँ, स्वाइप करके फ्लश कर देना। और ये जैसे आपका फ्लश हो जाएगा तो उसके बाद अगर आप किसी डिक्रिप्टेड रोम से आ रहे हो तो सिंपली रिबूट कर सकते हो। ये दोनों को फ्लश करने के बाद रिबूट कर सकते हो, कोई भी डी एफ ई फ्लश करने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। एंड अगर आप किसी इंक्रिप्टेड रोम से आ रहे हो तो ये दोनों फाइल को फ्लश करने के बाद वाइप पे जाना, फॉर्मेट डाटा पे जाना और यहाँ पे सिंपली यस लिख करके फॉर्मेट करना, उसके बाद रिबूट करना है। यानी डिक्रिप्टेड वाले दोनों फाइल फ्लश करने के बाद रिबूट कर लेंगे सिंपली। अगर आप इंक्रिप्टेड आता है तो दोनों फाइल फ्लश करने के बाद फॉर्मेट करके रिबूट करना है। एंड फर्स्ट रिबूट जब करोगे तो उसके बाद पाँच सेकंड बाद जैसे कि लोगो आएगा, पाँच सेकंड बाद सिंपली जो है पावर बटन को एक बार होल्ड करके रखना, वापस फोर्स रिबूट आपको यहाँ पे इसके अंदर कर देना है ताकि आपका फ़ोन बूट हो जाए। फोर्स रिबूट फर्स्ट टाइम करना पड़ेगा रोम फ्लश करने के बाद जब रिबूट करते हो, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना, यानी कि जैसे रिबूट करोगे उसके बाद पावर बटन को थोड़ी देर होल्ड करके रखना, फ़ोन आपका दोबारा बूट होना जाए स्टार्ट हो जाएगा तो छोड़ देना है। और इसके अंदर आपको कोई भी जो है सेटअप करने के लिए देखने को नहीं मिलेगा, डायरेक्ट आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा। सेटअप जो है, सेटअप विजार्ड जो है उसको सिंपली डिसेबल्ड कर रखा है इसके अंदर में बाय डिफ़ॉल्ट ही, तो चीज़ आपको देखने को यहाँ पे नहीं मिलेगा, वो आपका डिसेबल्ड रहेगा इसके अंदर में, तो डायरेक्ट फ़ोन आपका ऑन हो जाएगा। बट यहाँ पे आपको एक प्रॉब्लम और देखने को मिलेगी कि प्ले स्टोर आपका लॉगिन नहीं होगा इसके अंदर में, ये प्रॉब्लम आने वाली थी। इसी के लिए जो है वेब व्यू जो है यहाँ पे मैं आपको देने वाला हूँ, इसको भी डाउनलोड करके रख लेना अपने एस डी कार्ड या फिर ओ टी जी स्टोरेज में कहीं पे। एंड इसको जो है सिंपली आपको लास्ट में यहाँ पे जो है इंस्टॉल कर देना। जब आपका फ़ोन बूट हो जाए तो इसको आपको इंस्टॉल कर देना, इसको सिंपली इंस्टॉल कर लेना। और जब ये आपका इंस्टॉल हो जाएगा तो उसके बाद प्ले स्टोर के ऐप इन्फो में जा करके प्ले स्टोर को क्लियर ऑल डाटा कर सकते हो या फिर अनइंस्टॉल अपडेट एक बार आपको कर देना, उसके बाद लॉगिन करोगे तो आराम से आपका लॉगिन प्ले स्टोर हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है इस रोम को आप इंस्टॉल कर पाओगे बिना किसी प्रॉब्लम के। आप कोई क्वेश्चन होगा इससे रिलेटेड ऐसा कुछ तो आप जो है कमेंट में पूछ लीजिएगा। बाकी अब गेम की बात करें तो यहाँ पे जो गेम टर्बो दिया गया है इसमें आपको वॉइस चेंजर मिलता है जो कि काम कर रहा है। एंड यहाँ पे गेमिंग मोड भी ऊपर दिया गया है जिसमें आप यहाँ से जो है परफॉर्मेंस मोड इनेबल कर पाओगे, बैलेंस, ये चीज़ें मिल जाती हैं। वहीं अगर हम ग्राफिक की तरफ चलते हैं तो ग्राफिक के अंदर नॉर्मल जो POCO F1 में इनेबल होता है वही ग्राफिक रहेगा, एच डी आर पे अल्ट्रा तक, स्मूथ पे एक्सट्रीम तक। तो ये जो है इस तरीके का आपका इनेबल रहेगा। और स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे मैं यहाँ पे जो है खेल रहा हूँ। बट हाँ, गेमिंग के मामले में ज़रूर यहाँ पे कहूँगा कि गेमिंग परफॉर्मेंस आपको अच्छी नहीं मिलने वाली ज़्यादा अच्छा। आप इसके स्कोर्स भी देख करके आप समझ ही गए होंगे स्टार्टिंग में भी कि नॉर्मल यूज़ के लिए तो ठीक है, बट गेमिंग के मामले में उतना अच्छा नहीं रहेगा, ज़्यादा अच्छा यानी कि गेमिंग परफॉर्मेंस इसकी नहीं है। तो यहाँ पे गेमिंग के मामले में ज़रूर आपको कमी देखने को मिलेगी, बट इसकी बैटरी मुझे थोड़ी अच्छी लगी। तो बैटरी के मामले में ज़रूर यहाँ पे कहूँगा कि अच्छी बैटरी देखने को मिल जाता है इसके अंदर में, ऐसी कोई दिक्कत फिलहाल नहीं है। बट परफॉर्मेंस के मामले में आपको उतना अच्छा देखने को यहाँ पे नहीं मिलेगा, तो ये चीज़ थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। और यूआई के मामले में एनिमेशन एनिमेशन अगर बात करें तो वो भी यहाँ पे अच्छा ही मिल जाता है। कुछ हैवी एप्लीकेशन जब ओपन करते हो तो लाइट सा जिटर मिल सकता है, हैवी तो नहीं है लेकिन लाइट जिटर देखने को मिल सकता है। तो इस तरीके का जो है यहाँ पे रहेगा। बाकी जो भी बग फीचर थे आपको जैसे कि बताया इसके अंदर में, और जो प्रॉब्लम थी वो भी कैसे सॉल्व करना, जैसे कि इसका जो है ऑटो ब्राइटनेस वाला, उसके लिए आपको ऐप यूज़ करना जो कि आपको वहाँ पे दे दूंगा, एक फ्लैश कर दूंगा नेम उसका, या फिर स्क्रीनशॉट दिखा दूंगा ऐप का।
तो प्ले स्टोर से सिंपली इंस्टॉल कर लेना, जो कि पहले के भी Android 13 का जिनका Review किया हूँ उसमें भी वैसे मैं बता रखा हूँ, उसको यूज़ करके भी बता रखा हूँ कि किस तरीके से करना है। तो इस तरीके से आप यूज़ कर पाओगे। बाकी तो यहाँ पे आपका जो है ये ओके गूगल का ये बग रहेगा, अनलिमिटेड स्टोरेज नहीं मिलता गूगल फोटो में, तो ये चीज़ें हैं। अब आपके ऊपर है यहाँ पे आपको यूज़ करना है इसे कि नहीं यूज़ करना है। मैं यहाँ पे बिल्कुल भी आपको अभी फ़िलहाल तो अभी के लिए तो रिकमेंड नहीं करता कि डेली लाइफ के लिए आप जो है यूज़ करो अभी के लिए फ़िलहाल। आगे अपडेट्स में और अगर कुछ चीज़ें ठीक होती हैं तो ज़रूर मैं रिकमेंड करूँगा। फिलहाल अभी इतना ही था आज की इस वीडियो में, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.